हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस प्यारे से ब्लॉग में। तो दोस्तों, अभी मैं बैठा हूँ बस में और इससे पहले हमने जंगल सफारी करके आ चुके हैं और अभी हम जा रहे हैं STATUE OF UNITY, जो दुनिया की सबसे बड़ी STATUE OF UNITY जो है वो है गुजरात में। तो दोस्तों, मैं आप लोग को दिखाऊंगा पूरा वहाँ का व्यू, तो आप लोग इस वीडियो पे बने रहना और वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो दोस्तों, जो STATUE OF UNITY है वो है गुजरात में। तो चलते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं, वीडियो पे आप लोग बने रहना। दोस्तों, अभी मेरे को बस से स्टैचू दिखने लग गया है और आगे आप लोगों को दिखाता हूँ। तो दोस्तों, अभी मैं अंदर आ चुका हूँ। अंदर का आप व्यू देख सकते हो, जो स्टैचू का गेट है उससे उस गेट के अंदर आ चुका हूँ। अंदर का आप व्यू देख सकते हो, काफ़ी लोग यहाँ पे आए हुए हैं। और चलते हैं आगे को और आप लोगों को दिखाते हैं। और यहाँ का व्यू आप देख सकते हो कितना प्यारा है। तो गाइस, आप लोग देख सकते हो। तो चलते हैं आगे को, आप लोगों को दिखाते हैं। दोस्तों, ये सरदार वल्लभ भाई जी की मूर्ति है और ये दुनिया की सबसे बड़ी STATUE OF UNITY है गुजरात में। और काफ़ी प्यारा व्यू है यहाँ पे। और ये मूर्ति देख के भाई बहुत अलग ही फील यहाँ पे आ रहा है, क्योंकि ये बहुत दुनिया की सबसे बड़ी स्टैचू है। तो चलते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं अंदर का व्यू और स्टैचू। तो अभी हम जा रहे हैं अंदर, अंदर चलते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं। बाहर का व्यू बहुत ही ज़बरदस्त बना रखा है। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे एक पानी का फुहारा बना रखा है, जो बतख वो यहाँ पे बना रखा है पानी का, बहुत ही प्यारा लग रहा है, देख सकते हो। ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों, अभी हम जा रहे हैं अंदर, यहाँ से है अंदर जाने का। तो दोस्तों, यहाँ पे जो हमारी जो टोकन है वो स्कैन हो रहा है, जो पास था वो स्कैन होके उसके बाद यहाँ पे चेकिंग होगी। चेकिंग होने के बाद हम जाएंगे अंदर। और अंदर का व्यू गाइज आप देख सकते हो कितना प्यारा है। सरदार वल्लभ भाई जी की जो स्टैचू है वो देख सकते हो। और यहाँ पे लिफ्ट, हम जाएंगे लिफ्ट से। तो चलते हैं।
अभी हम जा रहे हैं लिफ्ट से। आप पैदल भी चल सकते हो, लिफ्ट से भी जा सकते हो यहाँ पे। तो गाइज़ यहाँ का व्यू आप देख सकते हो, बाहर का बाहर का व्यू देख सकते हो, काफ़ी प्यारा। और अभी हम जा रहे हैं अंदर। तो गाइज़ अंदर भी सरदार वल्लभ भाई जी की जो सर है, उस सर बना रखा है और अंदर काफ़ी बड़ा है भाई। और जो स्टैचू है, उसके नीचे अभी हम खड़े हैं। जो इतनी दुनिया की सबसे बड़ी स्टैचू है, उनके नीचे अभी हम खड़े हैं। और ये है लिफ्ट लिफ्ट में हम ऊपर जाएँगे। दोनों तरफ़ से लाइन लगी हुई है। और चलते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं ऊपर से व्यू। तो अभी हमारी बारी आने वाली है लिफ्ट में तो हम अभी जाएँगे, लिफ्ट से ऊपर जाएँगे। तो दोस्तों, लिफ्ट से ऊपर जाएँगे और उनके चेस्ट से आप लोगों को बाहर को, बाहर का व्यू दिखाएँगे। और यहाँ पे लिफ्ट में इन्होंने जो स्टैचू है बनाने का प्रोसेस दिखा रखा है। और अभी हम ऊपर आ चुके हैं, ऊपर देख लो कितने लोग हैं और जो स्टैचू है ना, उसके अंदर हम खड़े हैं अभी उनके चेस्ट पे। और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग आए हुए हैं और अंदर देख लो कितना प्यारा लग रहा है और कितनी बड़ी मूर्ति स्टैचू है ये, देख सकते हो पूरा गैप है। तो चलते हैं और यहाँ से आपको सरदार सरोवर डैम डैम है, वो डैम दिखाते हैं और नदी, सरदार सरोवर नदी है, वो आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देख लो पूरा बाहर का व्यू। दोस्तों, ये जाली बने हुए हैं, जाली से हम बाहर का पूरा व्यू देख सकते हैं। और यहाँ से मैं आप लोगों को दिखाता हूँ सीधे सरदार सरोवर डैम। दोस्तों, वो रहा सामने में सरदार सरोवर डैम। तो इस बाजू आप लोगों को दिखाता हूँ। तो इस बाजू आप देख सकते हो, अंदर का व्यू देख सकते हो दोस्तों। फर्श में लाइट वगैरह लगा रखा है तो काफ़ी प्यारे लग रहे हैं। इस तरफ से आप लोगों को दिखाता हूँ जो नदी है, वो नदी आप देख सकते हो यहाँ से पीछे के साइड पूरा व्यू।
तो चलते हैं अभी यहाँ नीचे और नीचे जाने के बाद हम जाएँगे स्टेचू के पास और वहाँ का पूरा व्यू आप लोगों को दिखाते हैं। अभी हम जाने वाले हैं लिफ्ट से नीचे और वहाँ से आप लोगों को दिखाएँगे। तो अभी हमारी बारी आने वाली है लिफ्ट के लिए, तो चलते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं। तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं बाहर और बाहर से स्टैचू का पूरा वीडियो ले रहा हूँ और इसमें आप देख सकते हो कितनी बड़ी स्टैचू है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो स्टैचू का पूरा व्यू और अभी मैं नीचे से पूरा व्यू आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो देख सकते हो दुनिया की सबसे बड़ी स्टैचू, देख रहे हो दोस्तों कितनी दुनिया की सबसे बड़ी स्टैचू। तो दोस्तों अभी आप चारों तरफ का व्यू देख सकते हो और वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Thank you.